Hello guys, welcome to news update. Please channel subscribe कर लेना। गाइस, shehnaaz gill की अवार्ड फंक्शन की अब बहुत सारी क्लिप्स सामने आ रही हैं। वो अवार्ड फंक्शन में बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ से मिली, तो प्लीज़ पूरा वीडियो देखिएगा, बहुत सारी डिटेल्स हैं जो आपको बतानी है। देखिए ये वीडियो है जहां वो manuuar faruqi से मिली और MC Stan Bigg Boss 16 के विनर। मतलब बहुत ही ऐसा वीडियो है, काफ़ी वायरल हो रहा है, लोगों को बहुत पसंद आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे जिस तरह से MC Stan ने अपना जेस्चर दिखाया, वो उनसे मिले, मतलब उनके चेहरे पे भी स्माइल थी। ऐसा होता है ना कि आपको किसी से मिलके अच्छा लगता है तो सामने वाले का दिखता है कि अच्छा लगता है, कि हाँ अच्छा लग रहा है। और shehnaaz gill ने उन्हें कॉन्ग्रेचुलेट भी बोला। वहीं मीडिया से बात करते हुए भी उन्होंने कहा कि उन्हें अच्छा लगा MC Stan जीते। एक बात है, आप कुछ भी कहिए, लेकिन जो रियल बंदा है वो रियल बंदे को पसंद करता है। हाँ, हो सकता है MC Stan ने इससे पहले कभी बिग बॉस ना देखा हो, लेकिन सुना जरूर होगा उनके बारे में अगर वो इस शो में आए हैं। और वही बात shehnaaz gill की, shehnaaz gill तो आई भी थी इस बार बिग बॉस 16 में एज ए गेस्ट। इसके अलावा मतलब वो शो फॉलो नहीं कर रही है, उन्होंने बताया, लेकिन पता सबको रहता है कि कौन अच्छा खेल रहा है, कौन रियल लग रहा है। छोटी-छोटी क्लिप्स वगैरह तो सभी देखते हैं। अब ये देखिए, ये है rupali gaungali, आप सभी जानते होंगे उन्हें, कितनी स्माइल के साथ शहनाज को हक किया है, उनसे मिली हैं। एक समय था जब rupali gaungali ने काफ़ी कुछ बोला था शहनाज के बारे में, जब शहनाज बिग बॉस 13 में एज ए कंटेस्टेंट थी, घर के अंदर थी। लेकिन शहनाज हैं वो मतलब उन चीज़ों को लेकर किसी से मतलब ये नहीं है कि जब उसने मेरे बारे में ऐसा बोला था और आज मैं टॉप पर हूँ या मेरी पॉपुलैरिटी ज़्यादा है तो इंसान को ये दिखाना कि हाँ उसको सामने वाले को नीचा फील कराना, वो शहनाज की नेचर में है ही नहीं। वो नेगेटिविटी बिल्कुल चाहती ही नहीं है। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए भी कहा कि मुझसे नेगेटिविटी पे क्वेश्चन मत करिए। हाँ, वो नेगेटिविटी को कभी अपने पास आने ही नहीं देती हैं, वो हमेशा दूर रखती हैं। वो कभी सोशल मीडिया पर भी कभी भी किसी को इस तरह से रिप्लाई नहीं करती जिससे नेगेटिविटी हाईलाइट हो। आपने देखा है काफ़ी सारे सेलेब्स हैं जो अगर उन्हें कोई ट्रोल करता है, कुछ कहता है तो वो रिप्लाई दे देते हैं बिंदास तरीके से, वो उनका स्टैंड है। लेकिन शहनाज ऐसे नहीं करती हैं। अभी इस पिक में देखना कैसे शहनाज rupali gaungali के पल्लू को लिए बैठी है, उनसे खेल रही हैं। मतलब सच में बहुत ऐसा लगता है कि दो मतलब बहनें कह सकते हैं या अच्छे से दोस्त कभी भी मिलते हैं तो स्माइल के साथ मिलते हैं, हक करते हैं। और कभी भी अवार्ड फंक्शन या पार्टी में वो मिले हैं तो उनकी पिक्स हमेशा साथ में आई हैं। और अब ये देखिए छोटी सी क्यूट सी सेलिब्रिटी शहनाज से मिलकर हुई खुश। इनका एक क्यूट सा वीडियो भी आया, ये शहनाज से मिल रही हैं, हक कर रही हैं, उनको स्माइल कर रही हैं। ये भी इस अवार्ड फंक्शन में थी।
अच्छा लगता है कि हर जनरेशन का इंसान मतलब चाहे थोड़ा बुज़ुर्ग कहिए, यंग जनरेशन कहिए, और बिल्कुल जो छोटे छोटे बच्चे हैं, सेलिब्रिटी किड्स हैं, वो भी शहनाज को बहुत पसंद करते हैं। सच में अब यहाँ पे वो पूरा वीडियो का मैंने आपको एक उसमें एक पिक में व्यू दिखा दिया। वो मिली शहनाज से, हैंडशेक किया, हग किया, शहनाज भी उनसे मिलके खुश हुई, शहनाज तो बच्चों से मिलके बहुत खुश होती है। कैसा लगा वीडियो कमेंट करना। Thank you.